मरवड़ी मेड़ी आप देख रहे हैं परदेश के मोसम को लेकर आपको बड़ी अपडेट दूँगा लेकिन उससे पहले ये वीडियो जरूर देखिएगा राजधानी जयपूर का ये वीडियो है और आप देख रहे होंगे पानी भरने के कारण एक लगसरी कार पूरी तरीके से उसमें समा गई है बड़ी अपडेट ये है मीडिय रिपोर्ट्स के अनुसार इसकार में राजिस्तान सरकार के मंत्री मुरारी लाल मीना की बेटी निहारी का जोरवाल सवार थी राहत की बात ये रही जिस समय ये कार पानी में डूब रही थी तो वहाँ लोग मौजूद थे बाद में लोगों ने बड़ी मुश्किल से उसको वहाँ से रेस्क्यू किया आपको बता दूँ बीते 24 गंटों के दोरान जैपूर के कई स्तानों पर अच्छी बारिस हुई जिसके बाद सबसे पोस इलाके सीवल लाइन में भी पानी भर गया यह पानी मंत्रियों के बंगलों तक चला गया देखे आज हुआ क्या जब जैपूर में बारिसो रही थी तो मुरारी लाल मिना जो गहलोट सरकार में मंत्री है उनकी बेटी निहारीका ने अपनी कार अंडरपास में उतार थी अपनी कार उतारी तो उसे आभास नहीं हुआ कि उसमें कितना पानी है उसने जैसे ही पानी में कार उतारी तो वह डूबने लग गई निहारीका ने बताया कि वह जब अंडरपास के बीचों बीच पहुची तब चेंबर खुलने से अचानक कार में पानी का भराव हो गया, कार में पानी भरने से वह बंद हो गई, बाद में इस्तानिय लोगों ने पहुँच कर निहारीका को कार से बाहर निकाला, और तब जाकर मंतरी की बेटी ने राहत की सांस लिए, आज राजिस्तान के आदे हिस हिस्से में तो बारिस की गतिविदियां कापी कम देखी गई, लेकिन आधी हिस्से में बारिस की गतिविदियां तेज हो गई है दोलपुर में, बारिस के कारण घरों में पानी भर गया, आजमेर के मसूदा में, गर पर आकास ये बिजली गिरने से महीला जुलस गई, वही मौसम इभाग ने 22 जिलो में 30 बारिस का अलर्ट जारी किया है जिसमें करोली सवाई माद्दोपूर जैइपूर में कहीं कहीं पर बिजली गिडने की भी आसंका जताई गई है बड़ी अपडेट ये भी है अगले 48 गंटों के दोरान पस्चीमी राजिस्तान के जोदपूर के आसपास के जिलों में भी कहीं कहीं पर भारी भारिस हो सकती है मौसम इभाग के अनुसार अगले 4 से लेकर 5 दिनों तक दक्सिनी राजिस्तान के कोटा और उदैपूर के आसपास भारी भारिस का दोर जारी रहेगा और देखिए मोजोदा इस्तती में चूरू, सिक्कर, नागोर, बिकानेर यहां पर भी बारिस की संभावना बने हुई है मोसम विभाग ने जो 22 जीलों को लेकर अलर्ट जारी किया है उसमें यह जीले भी सामिल है जो भी परदेश के मोसम को लेकर कोई बड़ी अपडेट आती है तो कल सुबह वाले वीडियो में आपके साथ साजा करने की कोशिस करूँगा फिलहाल के लिए इतना ही धन्यवाद